Hello friends, very very good morning. कैसे हो? होप करता हूँ आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, जीके जीएस की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी को गुड मॉर्निंग। सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे और 2023 में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। आप सभी लोगों को पता है कि डेली प्रैक्टिस सेट की क्लास में डेली दो नए टॉपिक्स मैं करवाता हूं। इन टॉपिक्स को अच्छे से आपको पढ़ना है, नोट्स बनाना है। तो चलिए फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग भी आप सभी लोग देख सकते हैं। सिलेबस का वीडियो अगर आप लोग नहीं देखें तो कल वीडियो आ गई है, जाके देखिएगा। ये Instagram की प्रोफाइल है, कुछ भी बातचीत करना है तो आप लोग हमसे बातचीत कर सकते हैं। एच प्लान की वीडियो भी बना दिया हूँ। एंड यहाँ पे देख सकते हैं ये B.Ed entrance exam का हमारा कंप्लीट सिलेबस नोट्स है। एक सौ उनचास रुपये में आपको मिल रहा है बीएड प्रवेश परीक्षा का पूरा मटेरियल। इसमें आपको सभी सब्जेक्ट के पाँच हज़ार से ज़्यादा टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। साथ ही 2012 से 22 तक के आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे। ये Crash course सभी वर्गों के लिए है। 527 पेज की ये पीडीएफ है। कैसे परचेज करना है इसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Crash course करके एक लिंक होगी, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद एक छोटा सा अमाउंट पे करना है, एक सौ उनचास रुपये। डाउनलोड का ऑप्शन है, डाउनलोड कर लीजिएगा और अपनी ज़बरदस्त तैयारी को शुरू कर दें। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। तो चलिए फटाफट क्लास को स्टार्ट करते हैं। सभी लोग पेन कॉपी लेके रेडी हो जाएंगे और 50 में से जितने भी प्रश्न अभी सही हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर जरूर बताएगा। चलिए आज का नया टॉपिक है बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं। इनसे क्वेश्चंस आते हैं। जैसे एक तरफ आपको परियोजना डाल लेना है, एक तरफ नदी, एक तरफ राज्य। जैसे यहाँ पे भाखड़ा नांगल परियोजना ये किस नदी पर है, ठीक है, तो ये आपका है सतलज नदी पर, ठीक है। किस राज्य में है तो पंजाब में है, ठीक है। उसके बाद इंदिरा गांधी नहर परियोजना ये आपका सतलज और ब्यास जो है नदी पर है, राजस्थान राज्य में है। उसके बाद हीराकुंड बांध, ये सबसे जो है आपका लंबा बांध है, ये आपका महानदी में है, इंपॉर्टेंट है, उड़ीसा राज्य में है। तुंगभद्रा परियोजना ये आपका तुंगभद्रा नदी पर है, किस राज्य में है? आंध्र प्रदेश में है। ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। नागार्जुन सागर परियोजना जो है किस नदी पर है तो कृष्णा नदी पर है, किस राज्य में है? आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। ये आपका इसमें इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। चलिए बाकी नोट सभी को करना है आपको। उसके बाद फरक्का परियोजना ये आपका गंगा और भागीरथी नदी पर है, राज्य पूछे तो पश्चिम बंगाल आपको याद रखना है। उसके बाद इसमें आपका ये इंपॉर्टेंट है उकाई परियोजना, इसको मत नोट करिए। उसके बाद उकाई परियोजना ये आपका ताप्ती नदी पर है, किस राज्य में है? गुजरात में है। रिहंद परियोजना इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये उत्तर प्रदेश में है और रिहंद नदी पर है। और यूपी स्पेशल जितने भी हैं उनको आपको पढ़ना है, ठीक है। कम से कम यूपी जीके के पांच क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है। इडुक्की परियोजना आपका पेरियार नदी पर है, राज्य पूछे तो केरल आपको याद रखना है, ठीक है। टिहरी बांध जो कि सबसे भारत का जो है ऊंचा बांध है, ये भागीरथी नदी पर है, राज्य पूछे तो उत्तराखंड आपको याद रखना है, ठीक है। उसके बाद इसमें आपको ये इंपॉर्टेंट है मेट्टूर बांध, ये कावेरी नदी पर है, राज्य पूछे तो तमिलनाडु आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए उसके बाद ये वाला इंपॉर्टेंट है आपका दामोदर घाटी परियोजना ये आपका दामोदर नदी पर है, झारखंड राज्य में है। सरदार सरदार सरोवर परियोजना ये नर्मदा नदी पर है, गुजरात राज्य में है, ठीक है। अलमाटी बांध मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाला, कृष्णा नदी पर है आपका, कर्नाटक राज्य में है, ठीक है। तो ये थे आपके प्रमुख भारत की परियोजना। और उसके बाद भारत के प्रमुख त्यौहार भी आप लोग नोट कर लीजिएगा, जैसे दुर्गा पूजा कहाँ का जो है प्रमुख त्यौहार है, ये पश्चिम बंगाल का है। पोंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तमिलनाडु का है प्रमुख त्यौहार। सरहुल झारखंड का है। बिहू बहुत ही इंपॉर्टेंट है, असम का है। छठ आपका बिहार का है। ओनम आपका केरल का है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर जो प्रमुख त्यौहार हैं इनसे प्रश्न आता है तो इससे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। इन छः को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। प्रमुख क्रांतियाँ, ठीक है, कृषि क्रांतियाँ, जैसे हरित क्रांति का संबंध किससे है? खाद्यान्न उत्पादन से है। नीली क्रांति का संबंध किससे है? मत्स्य उत्पादन से है। पीली क्रांति का संबंध किससे है? तिलहन उत्पादन से है। रजत क्रांति का संबंध किससे है? अंडा उत्पादन से है। गोल क्रांति का संबंध किससे है? आलू उत्पादन से है। श्वेत क्रांति का दुग्ध उत्पादन से, भूरी का उर्वरक उत्पादन से, ये बहुत एग्जाम में पूछा जाता है। लाल का मांस उत्पादन से, गुलाबी क्रांति का झींगा उत्पादन से, सुनहरी क्रांति का जो है फल उत्पादन से संबंधित है। तो इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा, सभी को इनसे क्वेश्चंस आया करते हैं। तो चलिए अब हम फटाफट 50 प्रश्न सॉल्व करते हैं, ठीक है। और 50 में से अगर आप लोग 18 प्लस प्रश्न सही करते हैं तो एग्जाम को बहुत ही आसानी से आप लोग निकालेंगे। पहला प्रश्न है, एगमार्ग का संबंध किससे है? बताएं सब लोग, एगमार्ग का संबंध किससे है? पहला का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। गुणवत्ता से या संसाधन से या पैकेजिंग से या उत्पादन से। तो एगमार्ग का जो संबंध है वो है गुणवत्ता से, ठीक है। पहला का जितने भी लोग ए जवाब दिए हैं उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। एक बार सभी को फिर से गुड मॉर्निंग। यहाँ पे देखिए आ गया है प्रश्न कि इनमें से कौन सी झील भाखड़ा नांगल परियोजना से जुड़ी हुई है। उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया है अभी जो परियोजना मैं पढ़ाया हूँ, ठीक है। भाखड़ा नांगल परियोजना जुड़ी हुई है कौन सी झील से? तो ये जुड़ी हुई है गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सागर झील से, ठीक है। दूसरा का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, खामसीन क्या है? बताएं सब लोग, खामसीन क्या है? जवाब देने का प्रयास करेंगे, खामसीन क्या है? तीसरा का जवाब देने का प्रयास करेंगे, खामसीन क्या है? तो खामसीन ध्यान रखिएगा बालू से भरा शुष्क तूफान है। खामसीन क्या है? बालू से भरा शुष्क तूफान है। तीसरा का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में है? तो वो है आपका कर्नाटक राज्य में, ठीक है। नाम क्या है? जोग जलप्रपात किस नदी पर है? शरावती नदी पर है, ये भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट था। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात किस राज्य में है? कर्नाटक में है। जोग जलप्रपात, ठीक है, शरावती नदी पर है। चलिए, निम्नलिखित कारकों में से कौन सा एक जलवायु का निर्धारी कारक नहीं है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे, कौन सा एक जो है जलवायु का निर्धारी कारक नहीं है? अक्षांतर या देशांतर या उच्चावच लवण या स्थल समुद्र वैषम्य। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे, कौन सा एक जो है जलवायु का निर्धारी कारक नहीं है। फाइव का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो इसमें देशांतर आपका जलवायु का निर्धारी कारक नहीं है, बाकी अक्षांतर, स्थल समुद्र वैषम्य, उच्चावच लवण ये सब जलवायु के निर्धारित कारक हैं। देशांतर आपका जलवायु का निर्धारित कारक आपका नहीं है।
फाइव का जितने लोग बी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न जबरदस्त प्रश्न है, मिट्टी से है कि वह मिट्टी जो वर्षा के कारण गहन निछालन की ओर प्रवृत्त है क्या कहलाती है? लाल, काली, लेटेराइट या जलोढ़। सिक्स का जवाब देने का प्रयास करेंगे। बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए। वह मिट्टी जो वर्षा के कारण गहन निछालन की ओर प्रवृत्त है क्या कहलाती है? लेटेराइट मिट्टी कहलाती है। ठीक है, काली मिट्टी किसकी खेती के लिए जो है सर्वाधिक उपयुक्त मानी जाती है? कपास की खेती के लिए मानी जाती है। ठीक है, चलिए इसे और किस नाम से जाना जाता है? सभी लोग कमेंट बॉक्स में छापेंगे काली मिट्टी को और किस नाम से जाना जाता है। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित नगरों में से जो है कर्क रेखा के निकटतम कौन सा है? अगर एग्जाम में पूछ ले कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। ट्रिक भी बताया था, मित्र पर गमछा झार। सब लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। निम्नलिखित नगरों में से कर्क रेखा के निकटतम कौन सा है? कौन सा वो नगर है जो कर्क रेखा के निकटतम है? तो वो राज्य है आपका झांसी। ठीक है, सेवन का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, मुख्य रूप से कौन सी वाहिकाएं हमारे शरीर के विभिन्न भागों से हृदय तक रक्त का वहन करती हैं? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। मुख्य रूप से कौन सी वाहिकाएं हमारे शरीर के विभिन्न भागों से हृदय तक रक्त का वहन करती हैं? तो वो है आपका शिराएं। ठीक है, कौन सी वाहिकाएं हैं? शिराएं हैं। एट का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, साबुन के साथ तत्परता से झाग न बनाने वाला जल होता है प्राकृतिक जल या कठोर जल या खनिज जल या मृदु जल। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। साबुन के साथ तत्परता से झाग न बनाने वाला जल होता है वो होता है आपका कठोर जल। ठीक है, नाइन का आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जियोग्राफी से है कि पृथ्वी पर दो स्थानों के अनुदैर्घ्य का अंतर पंद्रह डिग्री है, उनके स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? एक घंटे का या पंद्रह घंटे का या दो घंटे का या कोई अंतर नहीं होगा। एक बार फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ कि पृथ्वी पर दो स्थानों के अनुदैर्घ्य का अंतर पंद्रह डिग्री है तो उनके स्थानीय समय में कितना अंतर होगा? तो ध्यान रखिएगा एक घंटे का अंतर होगा। टेन का जितने भी लोग बी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। जितने भी लोग क्लास को देख रहे हैं सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। चलिए, पृथ्वी का अक्ष इसके कक्षीय समतल के लंब से कितना झुका होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा इस प्रश्न को, कई बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। साढ़े तेईस डिग्री आपका जो है झुका हुआ है। एलेवन का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न को चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि तड़ित की चमक गर्जन सुनाई देने से पहले देखने में आती है क्योंकि, कतई जहर वाला प्रश्न है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। तड़ित की चमक गर्जन सुनाई देने से पहले देखने में आती है, यानी कि चमक पहले आ जाती है और गर्जन बाद में सुनाई देती है। किस लिए? क्योंकि प्रकाश की गति जो है ध्वनि की गति से अधिक होती है, इसीलिए पहले चमक जो है दिखाई दे देती है। तो ट्वेल्व का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चंद्र ग्रहण तब होता है जब क्या होता है, बताएं सब लोग। चंद्र ग्रहण तब होता है जब क्या होता है? थर्टीन का जवाब देने का प्रयास करेंगे।
चंद्र ग्रहण तब होता है जब पृथ्वी चंद्रमा तथा सूर्य के बीच में आ जाती है, ठीक है। तो 13 का जो है आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। थीन बांध किस जो है जिस नदी पर स्थित है वह है, नदी का नाम बताएं, थीन बांध किस नदी पर है? थीन बांध किस नदी पर है? जवाब देने का प्रयास करेंगे सभी लोग, जवाब देने का प्रयास करेंगे। गुड मॉर्निंग भाई सभी को। थीन बांध किस नदी पर है? तो ये आपका है रावी नदी पर है, ठीक है। 14 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, इसरो का पूरा नाम क्या है? इसरो का पूरा नाम बताएं सब लोग। इसरो का पूरा नाम क्या है? इसरो का पूरा नाम बताने का प्रयास करेंगे सब लोग। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। सभी लोग हर प्रश्न का जवाब ज़रूर से ज़रूर दिया करें ताकि मैं जान सकूं किनका क्या प्रश्न सही होता है और कितना स्कोर जाता है। और लास्ट में अपना स्कोर जरूर बताया करें आप लोग, ताकि मैं जान सकूं किनका क्या स्कोर जाता है। तो इसरो का पूरा नाम बताने का प्रयास करेंगे सब लोग। इसरो का जो पूरा नाम हो जाएगा इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। इसका फुल फॉर्म क्या होगा? इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। 15 का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आप लोग बताएं इसरो की स्थापना कब हुई और इसरो के इस समय अध्यक्ष कौन हैं, बताएं सब लोग। तो इसरो की स्थापना कब हुई सभी लोग जवाब देंगे। उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई है, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। इसरो की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलुरु में है। कहाँ पे है? बेंगलुरु में। और इसके इस समय अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ। अध्यक्ष कौन है इस समय? एस सोमनाथ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। भारतीय रेल में बड़ी लाइन जो ब्रॉड गेज के नाम से जाना जाता है, इसकी चौड़ाई कितनी होती है ये आपको बताना है। ब्रॉड गेज ट्रैक की जो है चौड़ाई होती है कितनी, आप लोग बताने का प्रयास करेंगे सब लोग। तो भारतीय लेन में बड़ी लाइन ब्रांड गेज ट्रैक की जो चौड़ाई होती है 1676 मिलीमीटर होती है, ठीक है। 16 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पोंगल पर्व इस माह में मनाया जाता है। देखिए यहाँ पे पोंगल पर्व से आ गया है, बट यहाँ पे माह पूछ लिया गया है, तो ये भी आपका क्लियर हो गया। ये आपका जो है जनवरी में मनाया जाता है। पोंगल कहाँ का है आप सभी को पता है। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा एकमात्र तारा है इसमें बताइए, कौन सा एकमात्र तारा है? शुक्र तो आपका ग्रह है, पृथ्वी आपका जो है ग्रह है, चंद्रमा उपग्रह है, सूर्य आपका तारा हो जाएगा। 18 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए वायु दबाव बनाती है किसकी ओर? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। वायु दबाव बनाती है किसकी ओर? 19 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। वायु दबाव बनाती है किसकी ओर? केवल नीचे की ओर या सभी दिशाओं में या केवल ऊपर की ओर यह दबाव नहीं बनाती है। तो वायु दबाव बनाती है, ध्यान रखिएगा, सभी दिशाओं में, ठीक है, सभी दिशाओं में वायु दबाव बनाती है। 19 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मुक्त रूप से निलंबित सुई किस दिशा में टिकती है? बताएं सब लोग।
मुक्त रूप से निलंबित सुई किस दिशा में टिकती है? ट्वेंटी का जवाब देने का प्रयास करेंगे। मुक्त रूप से निलंबित सुई किस दिशा में टिकती है? ये उत्तर दक्षिण दिशा में जो है टिकती है, ठीक है। ट्वेंटी का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है। प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? स्टार लगा के इस प्रश्न को नोट करिएगा, कई बार एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है? वीडियो को लाइक करो सभी लोग, और क्लास के बारे में एक छोटा सा फीडबैक अपना ज़रूर दिया करें, कैसी लगती है हमारी क्लास। और जो स्टार्टिंग में जो टॉपिक्स में क्लियर करवाता हूँ ना, नोट्स में अपना जो है ज़रूर उसको नोट करिएगा और रिवीजन आप लोग करते रहिएगा। स्टडी प्लान syllabus की वीडियो अगर आप लोग नहीं देखें तो जाके देखिए आप लोग, प्ले लिस्ट में आपको सारी की सारी वीडियोस मिल जाएंगी और जितनी भी क्लासेस हो गई हैं वो भी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। तो प्रकाश संश्लेषण में हरे पौधों द्वारा कौन सी गैस छोड़ी जाती है, ध्यान रखिएगा कौन सी गैस छोड़ी जाती है, सभी लोग कमेंट बॉक्स में छापेंगे। तो सही उत्तर आपका कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, ठीक है। 21 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू और कश्मीर को विशेष दर्जा प्रदान किया गया था? तो ये तो अब एग्जाम में प्रश्न नहीं पूछा जाता है, 370 इसका राइट आंसर हो जाएगा। दुधवा नेशनल पार्क बताइए, दुधवा नेशनल पार्क स्थित है किस राज्य में? दुधवा नेशनल पार्क आपका है अपने उत्तर प्रदेश में। 23 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। डायबिटीज़ बीमारी शरीर के जो है जिस अंग को प्रभावित करती है वह अंग कौन सा है? बताएं सब लोग, डायबिटीज़ किस अंग को प्रभावित करता है? डायबिटीज़ जो है किस अंग को प्रभावित करता है? डायबिटीज़ किस अंग को प्रभावित करता है? पैंक्रियाज, हृदय, लीवर, फेफड़ा। तो देखिए डायबिटीज़ की वजह से जो है जो मेन अंग जो प्रभावित होते हैं, किडनी हो गई, जैसे आँख हो गया, दिल भी हो गया, स्किन में भी प्रभाव पड़ जाता है। तो इसका जो आंसर होगा कौन सा हो जाएगा, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। पैंक्रियाज इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तड़ित चालक डॉट डॉट किसकी खोज की थी? बेंजामिन फ्रैंकलिन ने जो है खोज की थी तड़ित चालक की, ठीक है। चलिए, मैनोमीटर यंत्र का उपयोग जो है इनमें से किसे नापने में होता है? मैनोमीटर का, मैनोमीटर यंत्र का उपयोग इनमें से किसे नापने में होता है? 26 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। मैनोमीटर यंत्र का उपयोग इनमें से किसे नापने में होता है? गैसों का दाब नापने में होता है मैनोमीटर यंत्र का उपयोग। 26 का ये आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय रेल पहिए तथा धुरी का निर्माण करता है कौन? चितरंजन या हुसैनपुर या येलाहंका या पेराम्बुर।
भारतीय रेल पहिए तथा धुरी का निर्माण करता है। ये बेंगलुरु में आपका होता है, यलाहंगा हांका में, ठीक है। चलिए, रेगिस्तान क्षेत्र में मशरूम चट्टान का निर्माण किसका उदाहरण है? 28 का जवाब दें। रेगिस्तान क्षेत्र में मशरूम चट्टान का निर्माण किसका उदाहरण है? तो ये अपवाहन यानी कि संकुचन का उदाहरण है। 28 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, जब ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? जब ईस्ट इंडिया कंपनी का जो है गठन हुआ था उस समय भारत का मुगल बादशाह कौन था? अकबर था, ठीक है। चलिए 29 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, लॉर्ड कर्जन के वाइसराय होने के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी घटना नहीं घटी थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो है गठन नहीं हुआ था इनके समय में, ठीक है। चलिए, नगद आरक्षण अनुपात तथा खुले बाजार की संक्रियाओं में विचरण किसके साधन है? मौद्रिक नीति के या व्यापार नीति के या बजटीय नीति के या राजकोषीय नीति के? किसके साधन है? सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। 31 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये जो है मौद्रिक नीति के जो है साधन है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। 1 अप्रैल 1937 ईस्वी को संयुक्त प्रांत के गवर्नर सर हैरी हेग ने किसके नेतृत्व में अल्पमत की सरकार गठित की थी? 32 का जवाब दें सब लोग। ये नवाब छतरी के नेतृत्व में जो है अल्पमत की सरकार गठित की थी। 32 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संयुक्त प्रांत में उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में कांग्रेस की सरकार किसके नेतृत्व में गठित हुई थी? बताएं सब लोग। संयुक्त प्रांत में उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में कांग्रेस की सरकार किसके नेतृत्व में गठित हुई थी? तो ये हुई थी गोविंद वल्लभ पंत के नेतृत्व में, ठीक है। 33 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बलिया के किस कांग्रेसी नेता के जो है नेतृत्व में अस्थायी सरकार की स्थापना हुई थी? 34 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। उस कांग्रेसी नेता का नाम बताने का प्रयास करेंगे सब लोग, चित्तू पांडे, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? 1942, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा जो है नगर पालिका विधेयक पारित हुआ था? किस संवैधानिक संशोधन द्वारा नगर पालिका विधेयक पारित हुआ था? बहत्तरवां, चौहत्तरवां, तिहत्तरवां, सत्तरवां। तो ये जो है विधेयक पारित हुआ था चौहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा, ठीक है। 35 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, निम्न में से किस परिस्थिति के अंतर्गत राज्यसभा को भंग किया जा सकता है? तो उपयुक्त में से कोई नहीं हो जाएगा, यानी कि राज्यसभा एक स्थायी सदन है जिसे कभी भी भंग नहीं किया जा सकता है, तो डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, किसी विशाल झरने की तली में पानी का तापक्रम उसके सबसे ऊपरी भाग की तुलना में अधिक होता है, क्योंकि क्या कारण है ये आप लोग बताएं सब लोग।
किसी विशाल झरने की तली में पानी का तापक्रम उसके सबसे ऊपरी भाग की तुलना में अधिक होता है, क्योंकि गिरते हुए पानी की गतिज ऊर्जा उस समय में परिवर्तित हो जाती है। 37 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, नानबाई की भट्टी में डबल रोटी बनाते समय आमीर यानी कि यीस्ट मिलाने का कारण है क्या? बहुत एग्जाम में प्रश्न ये जो है पूछा जाता है और बहुत ही सरल प्रश्न है। यीस्ट का जो मतलब उपयोग किया जाता है डबल रोटी में, डबल रोटी को नरम और स्पंजी बनाने के लिए किया जाता है। 38 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पेसमेकर का संबंध किससे है? पेसमेकर का संबंध किससे है? 39 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। डबल स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, ये प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो पेसमेकर का संबंध जो है किससे है? हृदय से है। 39 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ध्वनि का वेग किसमें अधिक होता है? बताएं सब लोग, ध्वनि का वेग जो है किसमें अधिक होता है? ध्वनि का वेग किसमें अधिक होता है? इस्पात में, लोहे में, ठीक है। चलिए, ठोस वस्तु में। निम्न उत्पादों में से आईएसआई चिन्ह प्रदान नहीं किया जाता है, किसमें आईएसआई चिन्ह नहीं प्रदान किया जाता है, ये आपको बताना है। तो कपड़ा में किया जाता है, बिस्कुट में, विद्युत सामग्री में, होजरी के माल में आईएसआई चिन्ह प्रदान नहीं किया जाता है। 41 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सी खाद्य फसल अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है तथा अप्रैल में काटी जाती है? उस फसल का नाम बताएं जो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती है और अप्रैल में काटी जाती है, वो है गेहूं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। एशिया एवं प्रशांत के लिए आर्थिक एवं सामाजिक आयोग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बैंकॉक, सिंगापुर, मनीला या कुआलालंपुर? तो ये बैंकॉक में स्थित है मुख्यालय इसका, ठीक है। चलिए, और कल की क्लास में अंतर्राष्ट्रीय संगठन जो है करवाया था मैं। चलिए, उन अवशिष्ट मामलों पर जिनका केंद्रीय राज्य समवर्ती सूचियों में उल्लेख ना हो, कौन विधि निर्माण कर सकता है? 44 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। जो भी चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे। बीएड की जो भी अपडेट है, ये छोटी सी बड़ी अपडेट, वो अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल के माध्यम से देखने को मिलेगी और हमेशा ऑथेंटिक अपडेट ही देखने को मिलेगी, कभी भी फेक न्यूज़ आपको इस चैनल के द्वारा देखने को नहीं मिलेगी। तो केवल संसद कर सकता है, ठीक है, विधि निर्माण। चलिए आगे चलते हैं। सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? सांसदों के वेतन का निर्णय कौन करता है? संसद करता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, लॉफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? कतई जहर वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। लॉफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है। लॉफिंग गैस का रासायनिक नाम क्या है? Nitrous oxide. पीतल किसका जो है मिश्र धातु है, ये आपको बताना है। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। पीतल किसका मिश्र धातु है?
सीसा और टिन का, या जस्ता और तांबा का, या एंटीमनी टिन और सीसा, या जस्ता टिन और तांबा का। 47 का जवाब दें सब लोग। तो ये जस्ता और तांबा का जो है मिश्र धातु है, ठीक है। चलिए, पृथ्वी के निकटतम कौन सा ग्रह कक्षा में रहता है? पृथ्वी के निकटतम कौन सा ग्रह कक्षा में रहता है? तो वो है आपका शुक्र, ठीक है। आगे चलते हैं। रक्त के थक्के का जमने का कारण क्या है? रक्त के थक्के जमने का कारण क्या है? थ्रोम्बिन, ठीक है। चलिए लास्ट प्रश्न है, जिस संवेष्टन प्रौद्योगिकी के कारण हरित क्रांति आई उसके मुख्य अंग थे कौन? तो उसके मुख्य अंग थे सिंचाई, जैव रासायनिक उर्वरक और अधिक उत्पादन करने वाले बीजों की किस्में, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की जीके जैसी क्लास। कैसी ली क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा और 50 में से जितने भी प्रश्न आपके सही हुए हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर जरूर देगा और Crash course भी आप लोग परचेज कर लीजिएगा। एक सौ उनचास रुपये में आपको ऐसा मटेरियल कहीं भी, भी देखने को नहीं मिलेगा। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, फटाफट परचेज कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और आने वाली क्लासेस, आने वाली अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली क्लास पे। पिछली क्लासेस को नहीं देखें तो प्ले लिस्ट में जाइए, प्ले लिस्ट में आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। Thank you so much.